वो अपने सारे वादे बूल जाते हैं मोधी जी के अबल जूमला देते हैं और कुछ नहीं इतनी महनत करते हैं पढ़ाई लिखाई करते हैं किस लिए क्या पगोड़े तलने के लिए पगोड़े तल पगोड़े तो एक बेरोजगार आदमी भी तल सकता है भीना पढ़ा लड़ी को ठाक लेगे और उसको अस्तन को भी कार दिया जगा जगा निर्वे हाते कांड उससे भी खतरना हाथ उसके साथ अभी तक आज मोदी जी कुछ नहीं बोले हैं इतने दूर से आने का कारण क्या है यहां पर आप जो आया है यह आने के लिए यही बाबा साहिब को दे पर आप देख रहे हैं इस वकत मैं दिल्ली के ऐसे अहतियासिक जगा पर हूँ जहां पर इस देश के भारता है के सविधान निर्माता डॉक्टर बावसामबेटकर ने अपनी अंतिमसा से ली थी आप बिल्कुल साही समझ रहे हैं मैं इस वकत डॉक्टर बावसामबेटकर राष्किय समारक पर हूँ और यहां पर इस स्वतंत्रता दिवस के उपलक्ष पर तमाम लोग मौजूद है यहां पर बावसाम ने अपनी अंतिमसा से ली थी और यहां पर एक समारक बना हुआ है जो डॉक्टर अमबेटकर मेमोरियल के तौर पर यहां पर जाना पहचाना जाता है थोड़े ही समय पहले अभी बारिश भी हुई थी काफी जादा लोग यहां पर मौजूद है और वो सभी लोग इस मेमोरियल के अंदर जाकर उन तमाम चीजों को अनुभाव करना चाहते है लेकिन प्रशाशन शाशन जिस तरीके से यहां पर काम कर रहा है यह बंद पड़ा हुआ है अंदर जाने की जो अनुमती है वो बिल नहीं किया देने जा रहा है तो उसको लेकर उनकी क्या कुछ प्रतिक काफी जार लोग है यह भाई भी है काफी समय से इंतजार कर रहे है क्या नाम है यहां पर ही सी अब मेमोरियल को देखने के लिए दादरी से आज नरेंद्र मोदी जी ने यही लाल किले से तमाम बाते नहीं मिली है नहीं मिली आज देखने के लिए ना इस पर नो एंट्री लगा है क्यों नहीं लगा है अब पता तो चले पब्लिक के लिए बंद रहेगा तो कोई जाएगा नहीं बंद रहेगा तो खुलना चाहिए जब यहां पर आये तो खुलना चाहिए गेट सुबह गेट क्यों खुला गेट आज उपतन तरता दिवसा इसको क्या कहना चाहिए थी करें लिए नहीं पर और यह लोग इतनी दूर से आ के परशान हो रहे था किराया लगता है यहां आने का बुक करके आए कितने समय हो रहा है कितने समय से इंतजार कर रहे हैं और इतनी देर से इंतजार करवा कि बारीज में हमारे चोटे-चोटे बच्चे सारे बाहर भीग रहे हैं यहां तो यहां तो कारण भी पूछने के हम कोशिश करेंगे कि आखर यहां पर यह तमाम जो लोग मौजूद है पूछना है कि बंद करवाया है गेट को बंद करवाया तो अदमी ने दूर से आने का कारण क्या है यहां पर आप जो आए हैं यहां आने के लिए यहीं बाबा साहिब को देखना है प्रदान मंत्री मोधी देश के आज लाल के लिए से बहुत सारी बाते की है क्या लगता है देश सच में आपके नजरिये से आजाद है अज़ाद नहीं बिल्कुल आज़ाद नहीं कारण अज़ाद होता है तो संडे संडे मंडे को कुलोज यहां चूटी के दिन है सब को यहां आणा है आप देखें है सुबह सही बंद है ताला बोलें दस मैचे बंद करके चले गएने था नहीं तो तुम दो तोड़के चले जा हुआ है भाट करिये अच्छा यह बताइए देश के अंदर में तमाम जो हाला था एक नारा भी लगाया जाता है कि बेटी बचाऊ-बेटी पढ़ाओ कितना लगता है यह नारा कारगर है कितना साबीत अरे मोधी जी ते खार हैं बेटी बचाऊ-बेटी पढ़ाओ क्योंकि द अभी तो बियार में देखे मुझे पर्भुन में परसों की घाटना हुआ है और दर्दनाग घाटना हुआ है यादो समझाए के लोग चार नोग दलित लड़की को उठाक ले जागे न और उसको अस्तन को भी कार दिये है जगा जगा निर्वय हाते कांड क्या उससे भी खतर पुरियम काल है देश में चल रहा है अम्रित काल लें के इ Χाल क्या मरें आपको लगता क्या है मुझाह कहां से कैल मिला है यह जो फूरत ऐसको डिन पीन मोज जित लिए उसको रात ने परपनितिक कर भी नेतिगैंग.- इसका वी राजनितिक का रहा है उसलिए उसको बाहर कर दिया गया बहुत सारे इन लोग राजनितिक चाल चल लाएं कि छोटे के दबे कचले लोगों को उपर उठाना ही नहीं चाहते हैं इसलिए कि यह पूरी तरीकी से लागू हो पाया है नहीं लागू नहीं हो पाया है पूरी तरी से लागू कहां पर क्योंने हुआ अभी तक क्योंकि प्राइबिलाइजेशन कर दिया जा रहा है संपती को बिजब बेज देंगे तो आरक्षण किसमें देंगे तो देश में जो सरकारी चल रही है वो क्यों यह सिस्ट का जो है वो कहने के भला नहीं चाहती है वो क्यों नहीं चाहती बला और यह चाह नहीं रहें कि छोटे दवे कुचले लोग को उपर उठानेंगे उठाई ने उठने नहीं दे रहे हैं और आरक्षण आरक्षण चिला रहे हम लोग कहां से अरक्षण में हैं जितने पुजिपती हैं सब वही हैं हर जी जो वही हैं गार्चिक बर लिए और भी और भी काफी सारे लोग है छोटे बच्चे भी यहां पर आये हुए जी कितने देर से वेट कर रहे हैं देर तो चुड़ो आदा घंटा वाए घंटा में यह नहीं है बड़े सास के साथ बड क्राइवेरा लगाके तो आये तो आया थे अब परेशान है वना नाम आपका विमल नाम है कहां से आये यूपी विजनौर से यहां पर आया जी स्पेशल इसी को देखने के लिए अच्छा यह स्टी के वरगी करन को लेकर कुछ पता है आपको जो आरक्षन में कोटे में करना पड़ेगा तभी तो मिलेंगे अपको लगता है रोगणारी खतम हो गए देश से अरे जनतनी होगी तो रोजगार मिलें कहाई इतनी चाहिए क्या सच में आपको लगता है कि जनसंग बढ़ने के कारण बेरोजगारी खतम नहीं उपर सरकार की नाकामी है अच्छे मुद्धे भे धैसला नहीं देती है जर्कार तो कहरे हम सब बे रोजगारी खतम कर दिए वो तो कहरे कि पधाइल का जनरेशन इस पकड़ना चाहिए सरकार को रोजगार देना ही चाहिए इतनी मेहनत करते हैं पढ़ाई लिखाई करते हैं किसलिए क्या पकोड़े चलने के लिए पकोड़े चल सकता है बिना पड़ा लिखा पड़े लिखे बंदे को तो रोजगार मिलना ही चाहिए आज मोधी जी ने लाल के लिए से एक बात कही है कि हम एक लाक ऐसे युवाओ को बनाएंगे और उनको राजनीती कि अंदर लाएंगे लेकिन रोजगार और तमाम चीजों को लेकर उन्होंने बात नहीं कि क्या कारण है 2004 में ऐसे तो बोल काया थे कि हम दो करोड़ नोगरी देंगे कुछ नहीं हुआ वो अपने सारे वादे बूल जाते हैं मोधी जी केवल जूमला देते हैं और कुछ नह पर चलते हैं बाबा साफ को मानने वाले जी कहां से आये दोस्भी गया है जिनोर से यहीं देखने के लिए जिए पढ़ते हैं मैं इस टाइम तो भी है क्या हूं कहां से पढ़ रहे हैं विजनोर से अपनी साइट से हैं कैसा लग रहा है देश के अंदर में बेरुजगारी यह वा औके तमाम मुद्दे क्या लगता है कि कुछ बदला हो पाएगा में कोई 50 परसेंट बदला है वाकि आसा कोई खास बदला नहीं हुआ है जैसे मतलब सरगार बोलते हैं कि हर साल नौगरी निकालती है हर साल कैंसिल कर देती है तो इस साबसे मेरे लगता है कि आने वा पूरा करेंगे बचाने की पूरी कोशिस है जहां तक वो रहेगा बचाएंगे क्योंकि अगर संभिधान रहेगा तो हमारा अरक्षन की जो मिला हुआ हमें उसका कोई मौली नहीं है पहले वाली जिन्दगी रहेगी तो फाइदा क्या उस चीज़ है तो यह तमाम चीज़े है और इन चीज़ों को आपके साथ हमने रूबरू करने की कोशिश की है कि बबासाब डॉक्टर भीमरा अंबेट कर इनके इस एतियासिक मेमोरियल में जहां पर उन्हें अपने जीवन की अंतिम सासे ली और यहां से उनके शव को जिस तरीके से मुंबई ले जाये गया और उ चीज़ों को ध्यान में रखते वे अब वो सुरक्षा है या फिर किस तरीके से ये कारण है कि अंदर नहीं जाने दिया जा रहा है और अन्य को अन्य को मसलों को लेकर यहां पर लोगों से हमने चर्चा और बातचित करने की कोशिश की है आपकी इस पूरी की पूरी चर्च को लेकर आपकी क्या रहा है प्रतिक्रिया क्या है अमें कमेंड बॉक्स में लिकर जोर बता बने रहें नैशनल चौपाल के साथ मिलते हैं वीडियो में तब तक के लिए जय भीम जय भारत